आपका वापिश स्वागत है मैं विवेक बिंदरा फाउंडर इंसी यो बड़ा बिजनस डॉट कॉम आज मैं एक सन्यासी के विशे में बात करूँगा वीडियो थोड़ा अलग होगा आज डिफरेंट होगा सन्यासी के जीवन से पाउरफुल बिजनस लेसंस ये एक अलगी सन्यासी है हिल डिवाइंग रेस अभे चर्णारविंद भक्ती विदान स्वामी शिलाप रहुपाद कौन शिलाप रहुपाद ये इस कौन के फाउंडर आचा रहे हैं इस कौन का नाम तो लगए पूरी दुनिया ने सुना है इनका नाम कम लोगों ने सुना है स्वामी विवेक अनंद को तो लोग जानते हैं लेकिन इनके बारे में कम जानते हैं सस्टेनेबिलिटी कैसे लाएं प्रॉसेस कैसे लेके आएं पीपल स्किल क्या होते हैं रैपिड एक्स्पैंशन ग्रोथ स्पीड ये कैसे आता है बंगाल में इनका जनम हुआ था 1896 के अंदर और इनकी माता का देहांत हो गया था जब ये 14 साल के थे 1910 में ये स्कॉटिश चर्च कॉलेज गए थे यॉरोपियन लेड एजुकेशन थी शुरू से बहुत तेज थे अंग्रीजी में इन्होंने पढ़ाई करी लेकिन इन्होंने डिप्लोमा या डिग्री जो भी थी बिटिश को रिस्पॉंड करते हैं वक्त इन्होंने इंडिपेंडेंस मुव्मेंट पो इसको लेने से अस्विकार कर दिया गांधी के नॉन कोपरेशन मुव्मेंट में ये बहुत बड़े कांट्रिब्यूटर रहे ये कोई शुरू से सनियासी नहीं थे प्रयाग राज अलाबाद में इनका खुद का फार्मसी का बिजनस था पर 1922 में जब अपने गुरू से मिले इनके गुरू उनको देखके पहचान गए कि शिला प्रवपात की अंग्रेजी तो इतनी अच्छी है कि जब ये अंग्रेजी में बोलेंगे तो अंग्रेज भी डिक्शनरी खोल करके उस समय सम सब्सक्राइब हमारे देश में आ रही है शिला प्रवपात ने उनकी इंस्ट्रक्शन को दिल से लगा लिया गुरू मुखा पद्मा वाक्या चितेते कौरिया आइक क्या के गुरू के मुख से निकले में वाक्यों को चित के साथ एक कर लो अंग्रेजी में भगवत गीता क को ट्रांसेट करना शुरू कर दिया बैक तू गॉडडेट किताब लिखते भगवत गीता को ट्रांसेट करते लैप्टॉप टाइप राइटर नहीं करता कंप्यूटर नहीं होता तो मैनूली लिखते थे एक साल लगा करके इनोंने कई पेजिस के अंदर भर करके भगवत गीता को ट्रांसेट किया एक दिन फैक्टरी से वापिस आ रहे थे अपने घर पहुंचे जब घर पहुंचे तो ढूंडने लगे काघस कहा है सारे इतनी मेहनत की काघस इनको मिलने ही रहे थे बड़े परिशान थे उस समय अपनी धरम पत्नी से पूचा कि वो कहा है जो मैं उनसे पूच लिया टी और मी इनकी पत्नी ने बोल दिया टी उस दिन उन्हें अपना घर छोड़ दिया सन्यास देनी की त्यारी करी वहां से जाकर कि नोने फिर से भगवत गीता लिखनी शुरू करी बाद में ये व्रिंदावन चले गए कहीं साल विंदावन रहे भगवत टाटाक आगया कुछ केवल साथ में साथ डॉलर लेकि कुछ किताबें लेकर निकल पड़े वहां को इनको जानता नहीं था यह जानते थे कि मैं अकेला हूं और मैं सब कुछ नहीं कर सकता इसका मतलब यह थोड़ी कि मैं कुछ भी नहीं कर सकता मैं सब कुछ नहीं कर सकता क्योंकि मैं कुछ कर सकता हूं तो मैं कुछ कर रहूंगा और कुछ कुछ कर करके मैं सब कुछ भी कर दूँगा और वो हिम्मत लेकर के निकल पड़े वहां पहुंचे टॉम्सकिन स्क्वेर पार्क नियू यॉर्क के अंदर उन दिनों वियतनामी और यूएस का वार चल रहा था जिसके करन वहां बहुत हिप्पीज आ गए थे हिप्पीज वो हुआ करते थे जो सड़क पर लेट करके इलिसेट सेक्स करना नशा करना वहीं पर नंगे लेटे रहना दो दो चार चार छेचे महिन तक नहाना नहीं हिप्पीज ने डिफाई कर दिया अमेरिका को अमेरिकन सरकार परिशान थी कि ये लोग अपना घर छोड हो चुके हैं पूरी तरह स्वतंतर हो चुके हैं और कुछ भी कर रहे हैं इन्होंने सोचा क्यों ना इनी के साथ शुरुआत किया जाए सबसे डिफिकल्ट मैन पाउर को नोने करने का कोशिश किया उनको डायरेक्शन दिया ताकि मैं कमिट्मेंट ले सकूं दीरे दीरे उन इनका समान चूरी कर लेते थे इनकी बेज़ती करते थे पर प्रवपाद उनके लिए फिर भी भोजन बनाते थे उनको सुबेश शाम भगवद गीता पर कथा सुनाय करते थे उनके साथ बैठके किर्टन करते थे उनको धरी धरे मज़ा आने लगा प्रवपाद ने एक दे पुछा तुम नशा क्यों करते हो तो बोले सर मेरे को ना I want to stay high मैं नशा क्यों करता हूं मुझको अच्छा लगता है I want to stay high तो प्रवपाद ने का मैं तुमको ऐसा नशा दूँगा which will keep you high forever उन्हें बोला ऐसा नशा है आपके पास बोलो कौन सा नशा है बोले हरी नाम का न आइंगे दिने लोगों ने उनकी बात सुनने शुरू करी यह लोग अपना घर बार पहले ही छोड़ चुके थे प्रवपात को समझ में आ गया ऐसी मैंपावर जिसका कही दुनिया में उनको कल्टीवेट कर गया तो यह मेरे मुवमेंट को पूरी दुनिया में फिला जानती है इसलिए हंटी राइनॉसरस अगर शिकार करना है तो गेंडे का शिकार करो प्रवपाद में सबसे कथिन मुद्दा उठाया और उसके बाद अमेरिका की सरकार भी प्रवपाद को धन्यवाद करती थी कि तुमने ऐसे लोगों को नशा चुड़वा दिया वह सारे ह हिपी हैपी बन गए क्या कमाउन दुबारा सुनिए हिपी को हैपी बना दिया इनोंने कैसे हैपी बनाया उनको गुलाब जाव बना के अपने हाथ से खिलाते थे उनको कथा सुनाते थे और धिरे उनका हिर्दे में परिवर्तन आया और वहीं से प्रवपाद ने ये लीडर फिर दो को ऑस्ट्रेलिया फिर दो को रश्या फिर दो को इंडिया ऐसा करते करते उन्होंने सब जोगों लोगों को अलग अलग भेजा और बोला अब इस भगवत गीता को तुम लेके जाओ मैंने तुम को सिखाया अब तुम दूसरों को सिखाओ 1965 से 1970 तक लगब 11-12 सार इन्होंने पूरी तरह अपने आपको जूँक दिया पैसे की कमी थी इनके पास सोचा पैसा नहीं है तो अगर बत्ती पूजा में काम आने वाली अगर बत्ती का बिजनस इन्होंने अपने शिश्चे को करना समझाया लगबक 3 सालों के अंदर 1 मिलियन दॉलर का रिवेन्यू आना शुरू हो गया अगर बत्ती के बिजनस से किताबे इन्होंने तेजी से लिखनी शुरू कर दी ताड़े 5 करोड किताबे इन्होंने इस दौरान पूरी दुनिया के अंदर बाटी किताबे बेच करके कुछ फंड रेस किया जितने इन्होंने कारी नहीं किसी को लेकिन गोरे काले हर धर्म के लोग सीखने लग गए यह रिलिजिन से आगे लेकर के चले गए इन्होंने का रिलिजिन नहीं मैं स्पिरिच्वालिटी की बात कर रहा हूं उसी दौरान एक रिपोर्टर इंके पास आया बोला स्वामी जी इंडिया है फैक अब भवान नहीं मुझे गलती हो गई मैं भवान का नौकर बनने का प्रयास कर रहा हूं सारे अमेरिका के अंदर अकबारों में छब गया कि पहली बारी को ऐसा इंडियन आया जो बताता है I am trying to become servant of God I am not God उनी दिनों Henry Ford के पोते Alfred Ford इंसे मिलने के लिए आए Henry Ford का नाम बहुत हुआ कर तरा प्रित्वी के अंदर प्रवपात कम बोलते थे लिमिटेड बोलते थे जब Alfred Ford इंसे मिलने आए तो प्रवपात ने केवल उनसे एक ही question पूछा Where is Henry Ford now? अब Henry Ford जीवित नहीं थे बस केवल उनकी आँखों में आँख डालके प्रवपात ने पूछा Alfred Ford उसी समय गवरा गया उनको समझ आ गया कि ये जीवन किसी के लिए नहीं है कोई नहीं बचने वाला यहां पे उनसी दिन उन्हें प्रवपात को सरंडर कर दिया और उनसे का मुझे भी भगवद गीता सिखाई है ये ऐसे संत सन्यासी है जिनके कारण आज पूरी दुनिया के अंदर सेकड़ों हजारों ऐसे मंदिर बने जहां भगवद गीता पढ़ाई जा रही है पाकिस्तान जहां कुछ भी हो रहा हो लेकिन आज भी स्कॉन के 12 मंदर है पाकिस्तान में जहां रोल्ट शाम को भगवद गीता पर कथा की जाती है यह बड़ा अनिमेजनेबल था कि कुछी सालों के अंदर इन्होंने छे महादवीब छे कॉंटेनेंट के अंदर 108 मंदर बना दिये यह तब किया जब वेंचर कैपिटल नहीं था कोई एंजल फंड नहीं था प्राइवेट एक्विटी नहीं था कोई आईपियों नहीं निक उस्तक नहीं होती पूरे विश्व के अंदर होती इतनी स्पीट थी प्रवपात की उस समय जब अपने शिश्यों से बात करते थे तो न्यू यॉर्क से साउथ आफ्रिका चिटी बेचते थे वह चिटी में प्रशन पूछता था जवाब देते थे पिर चिटी वापिस आती थी बावजूद इसके इन्होंने बारा साल के अंदर पंदरा बार पूरी पृत्वी का ब्रहमन किया एक बात समझिये सेज इस नौट अबाउट सेलिंग इजुकेशन विश्वास बढ़ाओ एजुकेट करो विश्वास बढ़ाओ एजुकेट करो दुनिया भर में इतना बढ़ा दिया एजुकेशन बढ़ा दिया भगवद गीता के बारे में के बीटल्स जो समय बहुत फेमस हुआ करता था बीटल्स के जॉर्ज हैरिसन ने अपना सत्तर एकड का फार्म वाटफॉर्ट में लंडन के नल्दीग इनको डुनेट कर दिया वो इनका शिश्य बन ग चल्ते रिकॉड करते और बैटे बैटे करते 24 गंटे मेंचे 22 घंटा सेवा करते थे 2 घंटा अराम करते तो और livres गादेश था खिताबे ट्रांसेट करकर रिकॉर्ड करते थे उसको जांते रहे मैं लिखूंगा टाइप करूँ और टाइम लगेगा शिश्यों को बोलते थे तुम रिकॉर्डिंग को सुनो उसको टाइप करो उसी समय टेक्नोलोजी का समय करने के बाद साथ माइक पकणाया माइक स्वाछने करते दिश्यों करने के बाद समय लग अंदर वह काम किया जो कि बिल्कुल अकल्पनिय है इसमें मैं आपको बात लिखाना चाहता हूं इसको बोलते हैं EFA, Elephantine Focus Advantage, Elephantine Focus Advantage, इसको बोलते हैं अव्यर्त कालत्वम, संस्कृत का शब्द है, अव्यर्त कालत्वम, यानि कि इतना सा भी समय वेश नहीं करना, Obsessive Attention to Detail, इसको क्या कहते हैं OAD, Obsessive Attention to Detail, हाथी के बराबर हाथी शब्द इस्तिमाल किया गया, Elephantine Focus, जो कि इस लगना चाहिए, आपको बहुत भेंकर फोकस है, मेरा एक दोस्त है, वो मुझे क्या कहता है, कि यार विवेक, मेरे को 12 साल लग गए, एक फैक्टरी को दो फैक्टरी बनाने में, जिसमें म पैकुंट से जब वेक्ति आता है, और ऐसी लीडर्शिप बिल्ड करता है, ऐसी लीडर्शिप वाला वेक्ति इतना इंपावर कर देगा, कि एक और्डिनरी आदमी से एक्स्ट्रा ओडिनरी काम करा जाएगा, जब जेब में पैसा हो, तो स्पीड आई जाती है, लेकिन प् भुत्वेक्ति थे, और जेंसी और पीपल स्किल, शिष्चे तंग करते थे, शिष्चे गलतियां करते थे, प्रावपाद टॉलरेट करते थे, पीपल स्किल के साथ में, शिष्चे इनको बहुत दुखी करते थे, प्रावपाद टॉलरेट करते थे, पीपल स्किल के साथ मे इन्होंने एक बार जब आपने शिश्चे को लेकर के रथयात्रा जोइंग करने गए जगनातपुरी के अंदर तो वहाँ पे मंदिर के अंडर अंग्रेजों को जाना मना है लोगों को प्रवपाद ने बोला अगर तुम मुझे जगनातजी के दर्शन करने नहीं जाने दोग ये वर्ल्ड लार्जेस्ट वेजिटेरियन फूड रिलीफ प्रोग्राम शुरू किया जिसका नाम है फूड फॉर लाइफ तंडे फील्ड ये दुनिया भर के अंदर हजारों मंदिरों के अंदर रोज शाम को हजारों लोगों को फ्री में खाना बढ़ता है इंडिया में लोगोंते मिलका जीसकोन अपने मंदिर से बनाखरा के भेचता है चॉड़ दर बच्चे को बो लेभ ऑप मानेऊह को कभी न स्ihadसा कॉ decis clan को नहीं किया जाहनते हैं अदर आमेरेका के अंडर भी आपको तो मालूँ है स्टीव जॉब्स का स्तानफर्ड यूनिवेसी का वो लेक्चर जहां पर उसने खुद ही माना था कि मैं रोज मेरे पाँ पैसा नहीं हुआ करता था एक खाना खाने के लिए एक बार का साथ मील पैदल चलके हरे कृष्णा मुव्मेंट पे फ्री का खाना खाके आया करता था वैसे एक बात बताऊं सुष्टमार स्वराज बोल बोल के ठक गई थी के भगवद गीता को राष्ट्रिय पुस्तक गोशित कर दो आज ये प्रभपात के चलते न्यू जर्सी की सेटन सेटन हॉल यूनिवर्सिटी के अंदर भगवद गीता को कंपल सरी कर दिया हरे क्रिष्णा मुव्मेंट से भगवद गीता को लेके केम्बरेज इंटनाशनल यूनिवर्सिटी यूके के अंदर 2020 से वहां भी किताबे कंपल सरी कर दी किया भगवद गीता सिखाने चाहिए क्यों क्योंकि आपको वैलियूज देंगी मुरालिटी देंगी करेक्टर देंगी एथिक्स देंगी प्रिंसिपल देंगे ताकि आप एक इंसान को मजबूत मना सको बहराल उनके पास समय कम था 1927 में जब वो शरी छोड़ने वाले थे उनका वजन आधा हो चुका था इतने पतले इसा की कैसा विक्ति कर रहे है इस समय कॉंशनेस को बिल्ट करना पॉसिबल ही नहीं है प्रभुपाद के सारे ओर्गन काम करना बंद कर चुके थे उनकी उमर बहुत जड़ा हो चुके थी लिकिन उस समय डेथ वेट पे चमा चाहता हूं गलत शब्स कर रहा हूं ऐसे लोग कभी डेथ नहीं होती लेकिन उस समय उस विस्त्रे पे लेट करके प्रभुपार शरीर छोड़ने से पहले भी ट्रांसलेट कर रहे हैं बागवतम को कि मेरे जाने से पहले मैं उतने गुरु के आदिश को पूरा करके जाओं अदभुत डॉक्टर बोला संभा भी नहीं है य जानते हैं यह पावपार ऐसे विक्ति रहे जाने से पहले नहीं पूरा मैंनेजमेंट मैं कॉम्म की अंदरना मैं कॉम होता है मैं कॉम का मतलब क्या मैंनेजमेंट कमिटी तो प्रभुपा चाहते थे मैंट को फैमिली रन बजनस पीतर ना चला हूँ इसको इतना की तरह नहीं चलते प्रोफेशनल तरीके से चलते हैं उन्होंने एक मैनेजमेंट कमिटी बनाई बारा लोगों की लीडर्शिप त्यार करी बोला जो भी डिसीजन होगा जो भी पॉलिसी होगी बारा लोग मिल करके करेंगे ताकि कभी भी करप्शन ना लेकर करके आए जब भ कुसर के नाम पर प्रापरटी करके गते हैं खते हम फोरी जनिएगें लिकें LOOKAL होंगे अगर आपको पैसा चाहिए तो लोकल जगे से रेज करो लोकल जगें पर ख़र्च करो पैसा ना इस देश से हुच्छ जाएगा बिस्ड़ाएगा उस रिस आ suspense आएगा फल गोबंगे और खर्चा रीसोर्से लोकल होंगे यही मैं आपको बताना चाहता हूँ गर इस प्रकार की लीडर्शिप आप बिल्ड कर सके तो आपको जिंदगी के अंदर इसके लिए लीडर्शिप क्वालिटी चाहिए और वही मैं सिखाता हूँ अपने प्रोग्राम के अंदर इसको बोलते हैं लीडर्शिप जिससे आप सारे स्पिरिच्वल भी और बिजनेस भी सारे लेसन एक साल ले सकते हो रिए लीडर्शिप वीडियो को डाउनलोड वाच्साप पे करके पूरे देश में पहुंचाईए स्वामी विवेकानन को जानते हैं शिल अप्रावपाद को भी पहुंचाएंगे पूरी दुनिया के अंदर भारत रतन मिलना चाहिए ऐसे विक्ति को यह मेरी आफसे प्रारतना है बहुत सीरियस हूं मैं आज मैं अपने दिल से बोल रहा हूं सारे वाट्साप ग्रूप में सारे फेस्बूक ग्रूप में अपने यूट्यूब चैनल पर इस वीडियो को निकाल के अप्लोड करें पूरी दुनिया में पहुंचाईए